स्वागत है आपका हमारे Saba Zafar Bihar YouTube चैनल में। आज हम लोग फिर से देखेंगे एक नए जानकारी के बारे में। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की नियुक्ति को आवेदन आज से ग्यारह से छब्बीस अप्रैल तक कर सकेंगे आवेदन। आठ हज़ार मासिक पर मध्य विद्यालयों में होगी नियुक्ति। आठ हज़ार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षक नियुक्त होंगे। पटना, बिहार के सरकारी मध्य विद्यालयों में आठ हज़ार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक के पद पर नियुक्ति की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। सोमवार ग्यारह अप्रैल से, यानी कि आज आज से योग्य अभ्यर्थी अगले पंद्रह दिनों तक आवेदन कर सकेंगे। बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम दो हज़ार नौ में निहित प्रावधान के आलोक में जहां एक सौ से अधिक विद्यार्थी नामांकित हैं, वैसे सभी प्रारंभिक स्कूलों में एक एक शारीरिक शिक्षा सह स्वास्थ्य अनुदेशक बहाल होने हैं। आठ हजार के नियत वेतन पर बहाल होने वाले इन अनुदेशकों को दो सौ रुपये की वार्षिक वेतन वृद्धि का भी लाभ मिलेगा। गौर हो कि इनकी नियुक्ति की अधिसूचना शिक्षा विभाग ने तीस मार्च को जारी की थी। अधिसूचित नियोजन शेड्यूल के मुताबिक मध्य विद्यालयों में आठ हज़ार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षकों एवं स्वास्थ्य अनुदेशक की नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी से ग्यारह से छब्बीस अप्रैल तक आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र अट्ठाईस मई को दिया जाएगा। नियोजन इकाई के सदस्य सचिव द्वारा उनतीस अप्रैल को अभ्यर्थियों की औपबंधिक मेधा सूची जारी की जाएगी। मेधा सूची पर आपत्ति प्राप्त करने के लिए सूची को जिले के एनआईसी की पोर्टल पर उनतीस को ही प्रकाशित की जाएगी। उनतीस से पाँच मई तक आपत्ति प्राप्त की जाएगी। प्राप्त आपत्ति के निराकरण के बाद नियुक्ति प्राधिकार से मेधा सूची पर अंतिम रूप से नौ मई तक अनुमोदन प्राप्त किया जाएगा। नौ मई को ही अंतिम मेधा सूची जिले के एनआईसी पोर्टल पर डाल दी जाएगी। बारह मई को जिला स्तर पर कैंप आयोजित कर मेधा क्रम में अभ्यर्थियों को आमंत्रित कर उनके प्रमाण पत्रों की जांच होगी।
तेरह मई को कोटिवार रिक्ति के अनुसार चयन सूची जिले के एनआईसी के पोर्टल पर अपलोड होगी। इसके पंद्रह दिन बाद अट्ठाईस मई को नियुक्ति पत्र का वितरण किया जाएगा। धन्यवाद हमारे Saba Zafar Bihar YouTube चैनल में अब तक बने हुए रहने के लिए। उम्मीद है आपको इस चैनल से बहुत सारा जानकारी मिल रहा होगा। आप जिस भी व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप या फेसबुक पे जुड़े हुए हैं, आप सभी में इस चैनल का लिंक को शेयर करें। Thank.